बारतना सवुथी फेमस औने टोप मोस्ट मास्टर शेफ संजु कपूर गईकाले अमदा शेर ना मेमान बने आता अमदा आद मा तेमनी एक नवी रेस्टोरेंट शलू थाई छे जेना प्रमोशन ना भाग रुपे तेमने तेमनी आ होटल होंग कोंग मा हजरी आपियाती अने तेमना फूड अने रेसिफी एक्सपिरेंस शेर करी ने लोकोने खुश करी दिदा ता तेमने आइवेंट मा फूड अने लोकोना टेस्ट हवे केवी रिते बदलाई रहाए छे अने लोको केवी केवी डिमांड करी रहाए छे संजी कोपूर आजने जमनाना भारतिय वांगियों बनावा माटे सवती फेमस चेरो छे तेमने भारत मारहिने भारतिय वांगियों मा घणो बदलाव अलावयो छे तेमने डीश अने जाज जातनी रेसीपी आज ये पन लोको वखाने छे तेमनों शो खाना खाजाना थी तेवो खणा फेमस थाई चुक्या चे। आ सिवाय तेमने तेमनी फूड फूड चेनल पन लॉंच करेली छे। दे ग्रेट मास्टर सेफ संजी कोपूर नी रेस्टोरंट होंग कोंग अमदाओद शेन मां सीजी रूड पर स्तरू करामा आवी छे। अईवेंट ना प्रमोशन ना पागरुपे संजी कोपुरे हाजरी आफियती होंकोंग रेस्टोरेंट ए संजी कोपुरें रेस्टोरेंट नोच एक भाग छे दुबई मां होंकोंग रेस्टोरेंट नी अत्या सुधी चाल ब्राण्स खळोंग मां आवीछे आम दाओध मा साहिल शा अने पार सूतरिया ध्वारा आ होटर बनाव मा आभी चे अने चाइनिज फूड मानी शक्षें अहीनी बदी रेसिपी मास्टर सेफ संद्वारा आ है संद्वारा आ है त्यमें दीमांड ने ध्यानमा राखी ने दरेक सेफे पुता नी वानकियों मा चेंज अने एक्स्परेमेंट्स करो पड़ता होचे त्यमेंट्स कर अद्वारा आ हुआ। भी आजकल क्या होता है कि फाला नूूली है। फास्ट लगे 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 कि इन तो हमारा है तो उसे ट्रॉण से शर्म आजेड़नें। खाना हो ही है तेस्ट हो ही है। लेकिन ट्रॉण साथ की जो पैकजिग है उसकी तो ऐसे ही जब फैमिलीस खाना खाने जाती तो खाना सबको टेस्ट इंडिया नहीं होना चाहिए बट उसके अंदर शेप और फॉर्म डिफरेंट मोनी चाहिए कभी पीज़ा के रूप में, कभी बर्गर के रूप में, कभी गुल के रूप में, कभी कैसे ऐसे आ इवेंट माँ चाहिणीज अने पानेशियान फूड पन वधारे फोकस कर्यू आतू, करने के तेमनी आ होंकोंग रिस्टरंट माँ लोको ना बे फ्यूजन पिरेस्वामा आउशे आ सिवाय तेमने जणाविव के भारतिये लोकों गमेतिया जाये, पन पहला इंडियन फूड खावानू वधारे प्रिफर करे छे परन्तु आ वाद बाडोकोंना किस्सामा उंधी पड़े छे, बाडोकोंने हमेश राग काईक नवूज खाव होई छे आने तेमने इंडियन फूड के होम मेर फूड पसंद नथी होतू, इटलेज तो आ मैगी औने नूडल्स बाडोकों मा फेवरिट छे आ सिवाय आ मैगी औने नूडल्स नूडल्स पैकेजिंग पन बाडोकोंने गणू आकरशित करतू आई छे संजीकोपुर दरेक फूड माटे एक संदेशो आपता गाये छे के एक्सपिरियंस मेक्स सक्सेस्पूल कूप दरेक कूप के दर्रोज कईक नव बनावू जोई ये अनशिकू जोई रोज फूड पर नवा नवा एक्सप्रेमेंट्स करवा जोई एक सारा कूप बनवा माटे आ वाद खुब ज़रूरी छे आम करवा थी ते कूप लोको ना जुदा-जुदा टेस ने पाड़की शक्षे औने बेस्ट फूड बनावी शक्षे दरेक वस्तु माँ क्रेटिवटी जरूरी छे और ते करवा माटे तामारामा हिम्मत जोई ये और ते हिम्मत करशो तो तमें आगड जही शक्षो तेहो पोतानी वाद करता कहे छे के तेमने कूकिंग नो हेतु हमेशा तेमने पेशनेट करे छे अने तेहो तेना थी अलग-अलग वानगियों बनावा और एक्स्पिरेंच करवा प्रेराय छे आईवेंट पा तेमने लाईव डेमो पन आपयो तो अने एक पानेश्ययन वानगी बनावी ने लोकों सामे रजुक करिया दी जो संजीव कपूर नी रेसिपी अने साथे साथे पानेश्ययन और चारिस पूर्णी ऑथेंटिक वानगी खावी होई तो जरूर ती होंग कॉंग रेस्टोरन मा जवुजुई है अपरी जुड़े छे इंडिया ना मास्टर शेफ एवा संजीव कपूर तो चालो करिए आजए अबडी अमी साथे थोड़ी जामने बात चित यह आपकी जो रेस्टोरन हुँ रही है होंग को तो इसके बार में थोड़ा ब्रीफ कीजिए आप जोरूरर और अम्लबाद जो है वो क्षावियों की नगरी है और यहां पर लोग खाना पसंद करते हैं तरह तरहां खाना आपसंद करते हैं तो हमारा निया प्रैन हमने इppen लाउंच अप हार ज़ेख एक मुंबई में हांस को राउंच किया और अच्छा तो हमने का कि आजकल अब जो है गुजरात पहले से ही बहुत चर्चा में था अब तो गुजरात पूरी दुनिया बिचाया हुआ है तो यहां पर आकर जंडा ज़रूर गाड़ना चाहिए तो होंग कॉंग बढ़िया चाइनीज बैनिजन खाना यहां पर रीजनेबल प्राइ यहां पर मिलेगा और आजकल जो यंगर लोग है उनको जादा इंटरनेशनल फूड की समझ भी कहूंगा डिमांड भी कहूंगा सारी वह होती है तो उसी हिसाब से इसको सारा मेन्यू भी वैसे ही डिजाइन किया गया है पूरा डेको और भी वैसे ही है अच्छी लोकेशन थैंद आज है हम कांग कोंग जिसरह से मुंबई में अच्छा नाम कमाया है थोड़ी समय में अमदाबाद में भी कमाया है तो अपकी कॉंसीडेशन और रेसिप यहां पर लोहों को खाने मिलेंगी यह पूरा का पूरा रेस्टॉंट अपनी पसंद के जब यहां पर आएं तो अपनी पसंद से चूज करें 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 अपनी पसंद से तो आपको भी रिखाते हैं कि मैन्यू में पड़ा स्मार्ट मैन्यू है और उसके अंदर चॉइस में काफी अच्छी चॉइस है रीजनबली प्राइस्ट है इमदरबाद में काफी जगे अप मिल शुरू हो गया है तो जो चीज मुंबई में यह एक हूंक ओग कर तो एक हृँक तो मिलना शुरू है जो चीज मुम्बाइ नया है जहीं है यह स्पर्नेयू में आ जाये है तो रिखिशित हैं प्राइसल रिखिए मैंटों यह श्री यह बेडियों क wooden सिरूस वनले में फ़र ररेक। देपारिक पार्स, साहिआड़्स। एक बोल्स मेंूल्स पार्समार्सिंभण दोशाश। श्रण को मारी चाहिए देन्हारी सिरूस्ट काफने जोटी उिता में तो अरूस्योन है ? एयुर मेरे आगाके गया नहींución तो इसलिए मुझे ज़ाज़ा सोचने कि जुरूवत नहीं है और यह तो है अलग वाले का हमहे स्वारा करते हैं हमखने दिल से काम करते हैं और उस इसाब से बड़ी आ टीम को़ ट्रें करते हैं और खाने में रेस्टरांट में बड़ा सिंपल होता है कि अगर कुछ अच्छा किया जाए तो लोग पसंद करते हैं। जरूरी निये कि बाकी क्या कर रहे हैं आप उसके बारे में सोचें। अकॉर्डिंग तो यू वाट इस ऑथेंटिक फूड? ऐकॉर्डिंग तो मी उथेंटिक फूड इस जो आप जो बना रहा है जो कर रहा हैं वो उसके हिसाब से ऑथेंटिक हैं। मैं जो कुछ बनाता हूं मैं कहता हूं मैं सझीव कुछ ओपूर उथेंटिक बना रहा हूं। कुछ प्रसुप्षिन होती है कि जैसे गुजरात में अपने है यह जो गुजराती लोग जादा बनाते हैं तो गुजरात के लिए कज़ात का अथन्टिक अजाएगा इसथे जो चाइना में बनाये जाएगा चानीज लोग बना रहे हैं वो चाइनीज ख्हाना उतनिक हो और सिर आपके हिसाब से हाइजेनिक फूड कौन सा होता है हाइजेनिक फूड जो खाना अच्छी साफ सुत्रे तरीके से बनाया जा उसके परसनल हाइजीन जो बनाने वाले हैं वो खाने के निगीडियन जे वो साफ हैं साफ एंवारिमेंट में बनना चाहिए यहां जो इस साल के विनर रही है मास्टर शेफ इंडिया की वो दुमई में रेस्टरांट में उसकी डेश इंप्लूड की गई है वो रेस्टरांट में जाकर वहां पर खाना बना रही है पिछले सीजन्स के जो है एक ने अपनी कुकिंग लासे चुरू की है किसने रेस्टरांट अब ऐसा तो नहीं कह सकते कि एक साल में पूरी दुनिया उनके लिए बदल जाएगी हर काम में मेहनत लगती है समय लगता है खाना वो अच्छा उन्होंने बनाया है अब उसको आगे कैसे वो ड्वेलप कर सकते हैं वो उसमें समय लगेगा